हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। आज हम Motion in a Straight Line की ऑब्जेक्टिव एक्सरसाइज टू जो है आपके मॉड्यूल की, उसके क्वेश्चंस देखने जा रहे हैं, उसके सॉल्यूशंस हम करने जा रहे हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वो। तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। Column one gives some graphs of particle moving along x axis in positive x direction. The variables v, x, t represent velocity of particle, x coordinate of particle and time respectively. ठीक है, चलिए। Column two gives certain resulting interpretations. Match the following graphs in column one with the statements in column two. मतलब इन ग्राफ को इन स्टेटमेंट्स के सामने हमें मैच कराना है। ठीक है भाई, पहला ग्राफ देखो भाई, पहला ग्राफ दिया गया है v और x के बीच में। तो एक बात बताओ, v और x के बीच में अगर ग्राफ दिया गया है तो क्या मैं बोल सकता हूं dv by dx जो है यहां पर कांस्टेंट है। इसकी स्लोप देखो, क्या स्लोप कांस्टेंट है? तो dv by dx equals to constant. Clear है? दोनों साइड ध्यान से देखना भाई, v डिवाइडेड बाई v अगर मल्टीप्लाई कर दूं मैं तो क्या v dv by dx जो है वो एक्सेलरेशन हो गया। तो a is equal to constant मान लो k है तो k इंटू v हो गया कि नहीं हो गया? मतलब वेलोसिटी के साथ में हमारा जो एक्सेलरेशन है वो क्या हो रहा है, कंटिन्यूअसली चेंज हो रहा है। तो ये एक्सेलरेशन कांस्टेंट है या फिर नॉन यूनिफॉर्म है? नॉन यूनिफॉर्म है। तो क्यू ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। दूसरी चीज देखो बच्चों, अगर ये v के ऊपर डायरेक्टली डिपेंड कर रहा है और v x के ऊपर डायरेक्टली डिपेंड कर रहा है तो क्या मैं बोल सकता हूं a जो है वो x के ऊपर भी डायरेक्टली डिपेंड कर रहा होगा, हाँ कि ना? तो मतलब x के ऊपर भी क्या हो रहा है, डायरेक्टली डिपेंड कर रहा है। Acceleration of particle is directly proportional to x, तो आर एस स्टेटमेंट भी क्या हो गया इसके लिए, सही हो गया। दूसरा देखते हैं भाई, v स्क्वायर x दिया गया है, तो एक बात बताओ, इसका अगर मैं निकालता हूं स्लोप तो dv square by d x मतलब two into v dv by d x, और ये हमें कांस्टेंट दे रखा है, कांस्टेंट k है, तो v dv by d x is equals to constant आ गया, हाँ कि ना? V dv by d x ही क्या होता है हमारा, एक्सेलरेशन होता है। तो एक्सेलरेशन क्या आ गया, कांस्टेंट आ गया, मतलब acceleration of particle is uniform. तो पी ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। अगर पी ऑप्शन सही है मतलब ये किसी पे डिपेंड ही नहीं कर रहा, तो बाकी ऑप्शन चेक करने की जरूरत भी नहीं है। तीसरा देखते हैं भाई, सी वीटी ग्राफ दे रखा है। वीटी ग्राफ का तो हमें पता ही है, dv बाई dt जो होता है वो हमें एक्सेलरेशन देता है। ध्यान से देखो, क्या ये हमें एक कांस्टेंट वैल्यू दे रखी है? ध्यान से देखो भाई, ये क्या है, एक स्ट्रेट लाइन कांस्टेंट है, मतलब ये भी क्या है, कांस्टेंट, तो ये भी क्या है, यूनिफॉर्म है, तो ये भी क्या आ गया, पी आ गया। लास्ट आते हैं v बाई टी स्क्वायर पे। एक बात बताओ भाई, स्लोप जो है उसको हम क्या लिख सकते हैं, स्लोप हमें कांस्टेंट दे रखी है तो v by T square, हाँ कि ना। क्या v by T को एक्सेलरेशन लिख सकते हैं? तो a by T कुछ इस तरीके से ही आएगा, हाँ कि ना। यहां से देखने में पता चल रहा है a is equal to slope तो हमें कांस्टेंट दे रखी है k, तो k इंटू टी आ रहा है। क्या हमारे पास में जो एक्सेलरेशन आया वो कांस्टेंट आया? नहीं आया। टाइम के साथ क्या कर रहा है? वेरी कर रहा है। तो पहली चीज तो पार्टिकल का एक्सेलरेशन कैसा है? नॉन यूनिफॉर्म है। दूसरा किस पे डिपेंड कर रहा है? टी पे डिपेंड कर रहा है, तो ऑप्शन आर। क्लियर है बच्चों? तो ग्राफ ए के लिए Q and S, P, P and Q and R, यही क्या है हमारे आंसर्स हैं। क्लियर है? चलिए, हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। आज हम Motion in a Straight Line की ऑब्जेक्टिव एक्सरसाइज 2 जो है आपके मॉड्यूल की, उसके क्वेश्चंस देखने जा रहे हैं, उसके सॉल्यूशंस हम करने जा रहे हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वो। तो बच्चों इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है? A train moving with the speed of 60 kilometre per hour, मतलब कोई एक ट्रेन है जो 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है। अब उसको यूनिफॉर्मली डी एक्सेलरेट किया जाता है, मतलब रिटार्ड किया जाता है, और उसको लेके आया जाता है कितना? 30 किलोमीटर पर आवर पे। ठीक है भाई, क्लियर है। तो क्या मैं बोल सकता हूँ इनिशियल वेलोसिटी जो थी वो कितनी थी? 60 किलोमीटर पर आवर, और फाइनल जो वेलोसिटी हो गई हमारी वो कितनी हो गई? 30 किलोमीटर पर आवर। ठीक है भाई, चलिए उसके बाद क्या किया जाता है? After this it was accelerated uniformly, अब उसको वापस एक्सेलरेट किया जाता है to reach its original speed. मतलब सेकंड केस के अंदर क्या मैं बोल सकता हूं, इनिशियल स्पीड जो थी वो थी कितनी? 30 किलोमीटर पर आवर, और फाइनल स्पीड जो है वो कितनी है? 60 किलोमीटर पर आवर। क्लियर है भाई? चलिए, if the distance covered during the constant retardation, मतलब इस टाइम पे जब 60 से 30 लेके आ रहे थे उस टाइम पे इसने जो डिस्प्लेसमेंट कवर किया वो कितना देर का है, हमें 2 किलोमीटर देर का है। और जब इसको एक्सेलरेट किया जा रहा था ड्यूरिंग कांस्टेंट एक्सेलरेशन कितना है बच्चों? 1 किलोमीटर है। तो एस की वैल्यू कितनी है? क्लियर है भाई। अब हमसे पूछा गया है find the time lost in the above journey. अब इस जर्नी के अंदर कितना टाइम उसको लॉस हुआ है वो कैलकुलेट करना है। तो एक बात बताओ भाई, क्या हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था S by T is equals to V plus U by two, हाँ कि ना? एवरेज वेलोसिटी का ये फॉर्मूला था, displacement upon time is equals to initial velocity plus final velocity divided by 2। ये फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि 2 divided by T one is equals to 30 plus 60 divided by 2। तो यहां से टी वन की जो वैल्यू आती है वो कितनी आती है बच्चों? 4 divided by 90 which is equals to 1 divided by 15, 1 divided by, sorry, 2 divided by 45।
आवर्स। आया कि नहीं आया? ध्यान से देख लो भाई, हाँ कि ना। अब बात करते हैं इस वाले डिस्प्लेसमेंट के लिए, तो 1 divided by T two is equals to 90 divided by 2, which means T two is equals to 1 divided by 45 hour. आया कि नहीं आया? तो टोटल टाइम इसको कितना लगा होगा, T one plus T two लगा होगा। तो क्या मैं बोल सकता हूँ T one plus T two is equals to T, हाँ कि ना। तो टी की जो वैल्यू आती है वो कितनी आती है, फोर, टू प्लस वन कितना हो गया, three divided by forty five, which means one divided by fifteen hours. हाँ कि ना भाई, क्लियर है भाई, यहां तक कोई डाउट? मतलब ये जो एक्सेलरेशन और रिटार्डेशन हुआ इस प्रोसेस के अंदर इसको जो टाइम लगा है वो कितना लगा है, वन डिवाइडेड बाई फिफ्टीन आवर्स। ठीक है, अब सोच के देखो, अगर ये एक कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा होता, अगर ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा होता, 60 की स्पीड से ही चल रहा होता, उस टाइम इसको कितना टाइम लगता? तो क्या मैं बोलता हूं T three is equal to distance upon velocity. Distance कितना ट्रेवल किया उसने, 3 किलोमीटर, वेलोसिटी कितनी से चलता, 60 से, तो कितना आता, वन बाई ट्वेंटी आर आता कि नहीं आता। अब बात करते हैं टाइम लॉस की। टाइम लॉस कैसे निकालेंगे कि पहले कितना टाइम लगने वाला था, बाद में कितना टाइम लगा, उसमें एक्स्ट्रा जो टाइम आया वो क्या होगा, टाइम लॉस होगा। तो क्या मैं बोल सकता हूं T minus T three is equals to मेरा टाइम लॉस होगा, हाँ कि ना बच्चों, क्या यही मेरा टाइम लॉस है? तो t माइनस टी थ्री मतलब 1 divided by fifteen minus 1 divided by twenty is equals to कितना आता है बच्चों ये, अगर मैं यहां से 60 एलसीएम ले लूंगा तो क्या बचेगा ये, 4 minus three divided by sixty which is equals to one by sixty hour. लेकिन हमें जो टाइम दे रखे होंगे ऑप्शन में वो मिनट्स के अंदर दे रखे हैं, तो वन बाई सिक्सटी आवर्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, one by sixty into sixty which is equals to 1 minute. Clear है भाई? तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, 1 मिनट हो जाएगा। मतलब कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, ए ऑप्शन सही। क्लियर है भाई? चलिए तो चलिए भाई ये क्वेश्चन देखते हैं। A body is thrown up with considerable air resistance, मतलब एयर की वजह से क्या आ रहा है, रेजिस्टेंस आ रहा है। एयर की वजह से जो रेजिस्टेंस आता है बच्चों ध्यान रखना हमेशा मोशन ये क्या होता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में। मतलब बॉल अगर ऊपर जा रही होगी तो किधर लगेगा, नीचे की तरफ, और अगर बॉल नीचे आ रही होगी तो किधर लगेगा, ऊपर की तरफ। ठीक है भाई। The time period of ascent and descent, time of ascent and descent का मतलब ऊपर जाते हुए टाइम और नीचे आते हुए टाइम, उनको बोला गया है टी वन एंड टी टू, तो टी वन और टी टू में रिलेशन पूछा गया है। ठीक है भाई। अब एक बात बताओ, क्या हमने एक फॉर्मूला पढ़ा है, S is equal to U T plus half A T square, हाँ कि ना?
या फिर इसी को हम क्या लिख सकते हैं, S is equals to V T minus half A T square लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? क्लियर है? ये फॉर्मूला हम यूज करने वाले हैं। पहला केस लेते हैं, जब बॉल जो है ऊपर की तरफ जा रही होगी, मैंने माना किसी हाइट h तक इसने ट्रेवल किया, मैंने नीचे से फेंका इसको और किसी हाइट h तक इसने ट्रेवल किया। तो एक बात बताओ भाई, वेलोसिटी अगर ऊपर की तरफ है, एक्सेलरेशन किधर की तरफ होगा? ग्रेविटी की वजह से एक्सेलरेशन किधर की तरफ? नीचे की तरफ। और जो एयर रेजिस्टेंस है उसकी वजह से भी एक्सेलरेशन किधर की तरफ? नीचे की तरफ। मैंने माना वो कितना है, ए है। क्लियर? तो नेट एक्सेलरेशन किधर हो गया? नीचे की तरफ। कितना? जी प्लस ए। हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है भाई। अब मैं फॉर्मूला यूज करने जा रहा हूं सेकंड वाला, ये वाला। मैं क्या बोल सकता हूं, h is equals to half of acceleration कितना, g प्लस ए। इसको टाइम बोल देता हूं मैं t1, तो t1 का स्क्वायर। तो यहां से t1 की जो वैल्यू आती है वो कितनी आती है, under root of two h divided by g plus a के बराबर। क्लियर? अब कई लोग के मन में सवाल आ रहा होगा, सर यहां पर नेगेटिव साइन था वो कहां गया? एक बात बताओ भाई, क्या h ऊपर की तरफ है, पॉजिटिव था, एक्सेलरेशन किधर की तरफ था, नीचे, नेगेटिव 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 क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। अब लेते हैं केस टू। केस टू के अंदर क्या हो रहा होगा बच्चों, बॉल जो है वो तो ऊपर नीचे की तरफ आ रही होगी अब, तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन तो अब भी नीचे लग रहा होगा, लेकिन जो एयर रेजिस्टेंस की वजह से एक्सेलरेशन है वो किधर लग रहा होगा, ऊपर की तरफ। तो नेट एक्सेलरेशन नीचे की तरफ कितना आया, जी माइनस ए। क्लियर है? डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करनी है इसको, एच करनी है। इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जीरो है। तो फर्स्ट वाला फॉर्मूला लगाते हैं, h is equals to u की वैल्यू कितनी, जीरो, तो u t is plus half of acceleration कितना, g minus a, t two का स्क्वायर। तो टी टू की वैल्यू यहां से कितनी आती है, under root of two h divided by g minus a. Clear है भाई? अब ध्यान से देखो भाई, टी वन और टी टू के अंदर टू एच क्या है, सेम है। डिफरेंस किसका आ रहा है, एक जगह जी प्लस ए है, एक जगह जी माइनस ए है। बड़ी वैल्यू कौन सी होगी, जहां पर डिनोमिनेटर के अंदर छोटी वैल्यू होगी। ध्यान से देखो, g minus a is less than g plus a, तो टी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, ग्रेटर हो जाएगी। तो क्या मैं बोल सकता हूं T two is greater than T one. Clear है बच्चों? तो कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, सी ऑप्शन सही है। क्लियर है? चलिए चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। Initially car A is 10.5 metre ahead of car B, मतलब initially car A car B से क्या है, साढ़े दस मीटर आगे है। Both car start moving at time t is equal to zero, ठीक है, in the same direction along a straight line. The velocity time graph of two cars is shown in the figure. The time when the car B will catch car A is, मतलब दोनों की पोजीशन क्या होनी चाहिए उस टाइम पे, सेम होनी चाहिए। ठीक है भाई। तो एक बात बताओ, ध्यान से देखना, यहाँ पे हमें कुछ चीजें दे रखी है, इस डेटा से ही हमें कुछ चीजें मिल रहा, मिल जा रही हैं। अगर कार ए की बात करता हूं मैं, किसकी, कार ए की बात करता हूं, स्पीड बताओ भाई, इनिशियल स्पीड कितनी है, क्या मैं देख, देख सकता हूं कितनी है बच्चों? 10 मीटर पर सेकंड, 10 मीटर पर सेकंड। एक्सेलरेशन ऑफ ए कितना है बच्चों? जीरो है, क्योंकि स्पीड क्या है थ्रू आउट कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट मतलब एक्सेलरेशन जीरो। कार बी की बात करते हैं बच्चों, किसकी? कार बी की। कार बी की इनिशियल वेलोसिटी बताओ भाई, क्या जीरो से स्टार्ट हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। Acceleration of B, acceleration of B कहां से आएगा बच्चों? याद हो तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है वो क्या देता है? एक्सेलरेशन। यहां पर स्लोप कितना है? 45 डिग्री, मतलब acceleration is equals to tan 45 degree which is equals to 1 metre per second square. Clear है भाई? तो एक्सेलरेशन ऑफ बी कितना आ गया? 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के बराबर। ठीक है, अब सोच के देखो भाई, मान लो दोनों को ट्रेवल करना है, यहां पर कौन था भाई? कार ए थी, और यहां पर कौन थी? कार बी थी। ये डिस्टेंस हमें पता है कितना है, 10.5 मीटर है। दोनों सेम डायरेक्शन में मूव करती हैं, हाँ कि ना? और मान लो इस पॉइंट पर आकर दोनों मीट कर जाती हैं। ठीक है भाई, मैंने माना ये जो डिस्टेंस है ए के, ए से कितना है, एस डिस्टेंस दूर है। तो ध्यान से देखना भाई, ए ने कितना ट्रेवल किया है? सिर्फ एस डिस्टेंस ट्रेवल किया है, लेकिन बी ने कितना ट्रेवल किया है सेम टाइम के अंदर? S plus 10.5 metre travel किया है। क्लियर है भाई? तो एक बात बताओ, ए को कितना टाइम लगा होगा एस ट्रेवल करने में? क्या मैं बोल सकता हूं कि velocity U A is equals to displacement upon time, तो मैं बोल सकता हूं 10 is equals to S divided by T, तो एस की वैल्यू कितनी आ गई यहां से? 10 टी के बराबर आ गई कि नहीं आ गई? हाँ कि ना? ध्यान से देखो। दूसरी चीज बात करते हैं कार बी के लिए, तो कार बी के लिए मैं क्या बोल सकता हूं बच्चों? S is equals to U T plus half A T square बोला जा सकता है। लेकिन ये जो एस है ये मतलब क्या है? डिस्प्लेसमेंट ड्यू टू बी। तो डिस्प्लेसमेंट ड्यू टू बी कितना है बच्चों? S plus 10.5 is equals to U T की वैल्यू बताओ, इनिशियल वेलोसिटी ऑफ बी कितनी है? 0, हाफ ए टी स्क्वायर, ए कितना है? 1 इंटू टी स्क्वायर। एस की वैल्यू हम यहां से पुट कर देंगे, कितना आया? 10 t plus 10.5 is equals to T square by two. Two को इधर लाके मल्टीप्लाई कर दो, 2 को इधर लाके मल्टीप्लाई किया तो कितना बचा? 20 t plus 21 is equals to T square, या फिर इसी को लिख सकता हूं T square minus twenty T minus twenty one is equals to zero. तो T square minus twenty T minus T minus twenty one is equals to zero, sorry twenty one T plus T. इसको क्या कर रहा हूं मैं? फैक्टराइजेशन कर रहा हूं। तो यहां से अगर टी कॉमन लेता हूं तो कितना बचा? टी माइनस ट्वेंटी वन। यहां से भी टी कॉमन ले, वन कॉमन ले लिया तो क्या बचा? टी माइनस ट्वेंटी वन। तो क्या बचा? टी प्लस वन और टी minus twenty one is equals to zero. तो टी की वैल्यू कितनी आ जाती है बच्चों? 21 सेकेंड। दूसरी वैल्यू क्यों नहीं लेंगे? नेगेटिव आ रही है। क्लियर है भाई? तो हमारा आंसर क्या हो गया? Option A, t is equals to 21 seconds. Clear है बच्चों? चलिए चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है? If the initial velocity of particle is 2 metre per second, मतलब u की वैल्यू देखिए कितनी, 2 metre per second. The maximum velocity of particle between t is equal to 0 to t is equal to 20 second is, यहां से लेके यहां तक के हमें क्या निकालनी है? मैक्सिमम वेलोसिटी निकालनी है। ठीक है भाई, अब एक बात बताओ, क्या हमें ये पता है जो हमारा ये ग्राफ होता है एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ, ये क्या देता है? चेंज इन वेलोसिटी देता है। और चेंज इन वेलोसिटी अगर देगा तो मैक्सिमम वैल्यू जो आएगी वो कब तक आएगी? जब तक चेंज इन वेलोसिटी पॉजिटिव हो, हाँ कि ना? तो क्या मैं बोल सकता हूँ मैक्सिमम जो पॉइंट आएगा वो यहां पर आएगा, उसके बाद तो क्या होगा, नेगेटिव के अंदर जाने लग जाएगा, हाँ कि ना? क्लियर है भाई? तो ध्यान से देखना भाई, अगर मैं ये एरिया निकाल लूं, ये वाला, ये वाला मेरा एरिया अगर मैं निकाल लेता हूं तो क्या मेरे पास चेंज इन वेलोसिटी आ जाएगा? तो निकाल लेते हैं भाई। तो delta v is equals to area कितना है बच्चों, half into two into two, इस वाले ट्रायंगल का एरिया प्लस इस रेक्टेंगल का एरिया, वो कितना हो जाएगा, plus two into four plus इस वाले ट्रायंगल का एरिया, ये जो ट्रायंगल है इसका एरिया कितना, half into two into two plus two into two इस वाले रेक्टेंगल का area plus half into four into two. Two से टू को उड़ाओ, टू से टू को उड़ाओ, टू से टू को उड़ाओ, तो delta v is equals to कितना आया, two plus eight plus two plus four plus four, four two ज़ा एट टेन ट्वेंटी। तो डेल्टा वी की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। लेकिन ये हमारा आंसर नहीं है। हमसे क्या पूछा गया है, the maximum velocity. Maximum velocity मतलब v की वैल्यू पूछी गई है। तो डेल्टा v को मैं क्या लिख सकता हूं, v minus u is equals to twenty metre per second. तो v is equals to क्या हो जाएगा, u प्लस ट्वेंटी, और u की वैल्यू हमें दे रखी है कितनी है, टू मीटर पर सेकेंड। तो ये आंसर कितना आ गया बच्चों, ट्वेंटी टू मीटर पर सेकेंड। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों, सी ऑप्शन क्या है, सही है। क्लियर है भाई? चलिए चलिए भाई इस क्वेश्चन को देखते हैं। A particle is moving along a straight line whose acceleration versus displacement curve। हमें कौन सा कर्व दे रखा है, एक्सेलरेशन वर्सेस डिस्प्लेसमेंट कर्व दे रखा है, ए एक्स ग्राफ दे रखा है। ठीक है भाई। The velocity of particle at S is equals to five, यहां पर इसकी वेलोसिटी दे रखी है कितनी है भाई, फाइव।
मीटर पर सेकेंड। ठीक है भाई। Then velocity of particle when displacement is 25 metre is, तो यहां पर इसकी वेलोसिटी पूछी गई है। ठीक है भाई, इस पॉइंट पे इसकी वेलोसिटी पूछी गई है, ये हमसे इस सवाल के अंदर पूछा जा रहा है। तो एक बात बताओ भाई, क्या अगर हमें ए एस कर्व दे रखा हो तो हमें एक चीज पता है, v square minus u square by two is equals to area under curve. हाँ कि ना, एरिया अंडर कर्व क्लियर है भाई। तो वैल्यूज पुट करते हैं, v square minus u square मतलब 25 divided by two is equals to area कौन सा लेना है अब बच्चों, एरिया लेना है ये वाला, यहां तक वाला। ठीक है भाई, ये वाला एरिया लेना है। ध्यान से देखो, क्या ये और ये एरिया दोनों सेम है तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे होंगे, हाँ कि ना। सोच के देखो, half into five into five positive का, half into five into five negative का, एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, कैंसिल आउट कर रहे हैं, तो जीरो। बचा कौन सा, सिर्फ ये वाला, और वो कितना है, half into into twenty five minus fifteen ten into height कितनी है फाइव, तो ये कितना बचा, तो v square minus twenty five divided by two is equals to twenty five. तो यहां से v square minus twenty five की जो वैल्यू आ जाती है वो कितनी आ जाती है, फिफ्टीन, या फिर मैं बोलूं v square is equal to कितना आ जाता है, सेवेंटी फाइव। जब रूट लेंगे तो ये कितना आ जाएगा, five root three metre per second. Clear है भाई। तो कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों हमारा, बी ऑप्शन सही है। क्लियर है। चलिए चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। A boy is moving with a uniform speed v in a horizontal circle in clockwise direction. कौन सी डायरेक्शन में घूम रहा है भाई, क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर। स्टार्टिंग फ्रॉम x, यहां से स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। After first half revolution, after first half revolution मतलब आधा रेवोल्यूशन होने के बाद में उसकी हमें स्पीड कैलकुलेट करनी है भाई, ठीक है भाई। Change in speed, change in velocity निकालनी है। तो ये बात बताओ भाई, जब मैं अब एक काम करता हूं, मैं हर पॉइंट पे x y z जितने भी पॉइंट हमें दे रखे हैं उन सब पे मैं क्या करता हूं बच्चों, एक एक करके वेलोसिटी लिख लेता हूं इसकी। तो ध्यान से देखना, x पे अगर वेलोसिटी की बात करूंगा तो वो कितनी आ जाएगी, अगर इसकी मैग्नीट्यूड v है तो v j कैप आएगी कि नहीं आएगी भाई, हाँ कि ना। अगर v y की मैं बात करूंगा तो वो कितनी आ जाएगी, v i कैप आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी। और अगर z पॉइंट की बात करूंगा तो v z is equals to minus of v j cap आएगी कि नहीं आएगी। और इस पॉइंट की अगर बात करूंगा तो minus of v i cap आएगी कि नहीं आएगी? क्लियर है। अब हमसे बोला गया है आफ्टर फर्स्ट हाफ रेवोल्यूशन, मतलब आधा रेवोल्यूशन। तो एक बात बताओ, क्या पार्टिकल यहां से घूम के जेड तक पहुंच गया? तो मतलब change in velocity delta v is equals to कितना आएगा? वेलोसिटी एट जेड कितना है बच्चों? Minus of v j cap minus velocity at x कितना है? V of जे कैप, तो कितना आ गया? Minus two v j cap. इसका मतलब क्या है? माइनस जे कैप क्या डिनोट कर रहा है? कौन सी डायरेक्शन है? साउथ डायरेक्शन। तो क्या हमें यही बोला गया है two v in south direction? तो मतलब ऑप्शन ए क्या हो गया हमारा? सही हो गया। क्लियर है भाई? तो अगर ऑप्शन ए सही है तो ऑप्शन बी अपने आप क्या हो गया? गलत हो गया। अब बात करते हैं फर्स्ट क्वार्टर की, मतलब इस पॉइंट से चल के इस पॉइंट तक जब गया तो वो क्या होगा? डेल्टा वी की अगर बात करता हूं तो एट वाई की बात करूंगा तो मतलब v of i cap minus v of j cap, तो ये कितना आ गया? V of i cap minus j cap. और अगर मैग्नीट्यूड की बात करता हूं, ये तो क्या है? वेक्टर है। अगर मैग्नीट्यूड की बात करता हूं तो वो कितना आ जाएगा? V by v root two, v root two. Clear है भाई? अब डायरेक्शन की बात करते हैं। डायरेक्शन का मतलब क्या है? आई कैप पॉजिटिव और जे कैप नेगेटिव कौन से क्वाड्रेंट के अंदर होता है? आई कैप पॉजिटिव और जे कैप नेगेटिव कौन सा क्वाड्रेंट है ये? फोर्थ क्वाड्रेंट। मतलब कौन सी डायरेक्शन है बच्चों ये? साउथ ईस्ट डायरेक्शन। तो ऑप्शन डी क्या हो गया हमारा? सही हो गया। ऑप्शन सी क्या हो गया? गलत हो गया। क्लियर है भाई? तो A and D are correct answers. Clear है? तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। A particle moves with a constant speed v along a regular hexagon. तो पहली चीज तो क्या है? रेगुलर हेक्सागन के अंदर मूव कर रहा है। मानो ये मेरा रेगुलर हेक्सागन है जिसके अंदर पार्टिकल क्या कर रहा है? मूव कर रहा है। ठीक है भाई, ये पॉइंट ए है, ये बी, सी, डी, ई और एफ। ये यहां से ये मूव करता है और कांस्टेंट वेलोसिटी, कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है, we speed से। ठीक है भाई, ये हमें क्वेश्चन के अंदर गिवन है। ठीक है, then the magnitude of average velocity, average velocity हमसे पूछा गया है। तो सबसे पहले तो एक बात बताओ, एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? V average is equals to displacement, displacement upon total time. यही होता है भाई। मतलब हमें दो चीजें चाहिए होंगी, एक तो डिस्प्लेसमेंट निकालना होगा और दूसरा टोटल टाइम निकालना होगा। क्लियर भाई? मैंने माना इसकी एक साइड लेंथ जो है वो कितनी है? एस है। तो एक बात बताओ भाई, अगर मैं इसको कुछ इस तरीके से मिलाता हूं तो क्या ये सारे एंगल 60 डिग्री बनते हैं? मतलब ये बीच वाली साइड भी कितनी होगी? एस होगी, ये भी कितनी होगी? एस होगी। क्लियर है भाई? चलो अब बात करते हैं कि एवरेज वेलोसिटी निकालनी है कब तक? जब तक वो एफ पर पहुंचे।
यहां से चलना चालू किया और कहां पहुंचा, एफ पर पहुंचा। तो ए से एफ के बीच में पहले तो डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड बताओ भाई, कितना आया, कितना आया भाई? V average is equal to displacement कितना आया, एस आया कि नहीं आया? ध्यान से देखो, यहां से यहां तक का डिस्प्लेसमेंट कितना है, एस है। अब बात करते हैं टाइम निकालना है, तो एक बात बताओ, क्या मैं बोल सकता हूं टोटल डिस्प्लेसमेंट, टोटल डिस्टेंस इसने कितना चला है, फाइव एस चला है, five S divided by T is equals to क्या, वी होगा कि नहीं होगा? तो यहां से टी की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, फाइव एस बाई वी के बराबर आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी? वो वैल्यू यहां पुट कर दो, five S divided by V था तो वो ऊपर जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, एस से एस को उड़ाओ, कितना आ गया, वी बाई फाइव। क्या यही दिया गया है? मतलब ऑप्शन ए क्या है हमारा, सही है। ठीक है भाई, चलिए दूसरा डी तक पहुंचने में, अब एक बात बताओ, डी तक की बात करते हैं, बी ऑप्शन की बात कर रहे हैं, डी तक पहुंचने में उसको कितना डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है, कितना डिस्प्लेसमेंट है उसका, एस एस टू एस है कि नहीं है? तो V average is equals to two S divided by कितना ट्रेवल किया इसने, वन टू और थ्री, थ्री टाइम्स ट्रेवल किया है, मतलब थ्री एस इंटू वी। ये मैंने क्या किया है, three S divided by V क्या होता था, टाइम होता था। एस से एस को उड़ाओ तो कितना आ गया, टू बाई थ्री वी। कौन सा ऑप्शन है बच्चों, सी ऑप्शन है। तो मतलब बी क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। अब बात करते हैं लास्ट वाले की, डी ऑप्शन के लिए। बी के लिए वी है, यहां से यहां तक का डिस्प्लेसमेंट बताओ बच्चों, डिस्प्लेसमेंट कितना, एस के बराबर, डिवाइडेड बाय टाइम बताओ, एस इंटू वी, एस से एस को उड़ाओ, क्या बचा, सिर्फ वी बचा। क्या वही दिया गया है? बिल्कुल दिया गया है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, A C and D. Clear है? चलिए चलिए भाई ये क्वेश्चन देखते हैं। A particle moves on x-axis according to the equation x is equals to t square minus 6t plus 8। मतलब हमें x की वैल्यू कितनी देर की है भाई, t square minus six t plus eight। तो क्या मैं यहां से वेलोसिटी निकाल सकता हूं? वो कितना होता है, dx by dt, मतलब इसका टाइम के रेस्पेक्ट में क्या कर दूं, डिफरेंशिएशन कर दूं, तो कितना आ जाएगा, टू टी माइनस सिक्स आ जाएगा। हाँ कि ना, क्लियर है? ध्यान से देखो, अब मान लो ये वो लाइन है जिसके ऊपर पार्टिकल मूव कर रहा है, ये पॉइंट है x is equals to zero. ठीक है भाई, वेलोसिटी जीरो कब हो रही है, ध्यान से देखना, वेलोसिटी जीरो कब हो रही है, जब t की वैल्यू कितनी हो, थ्री हो, तो वेलोसिटी की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो। आई की नहीं आई, ध्यान से देखो भाई यहाँ पे हाँ कि ना? मतलब t is equal to three second पे ये पार्टिकल जो है अपनी डायरेक्शन ऑफ मोशन क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है। क्यों चेंज कर रहा है? क्योंकि इसका एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट है। एक्सेलरेशन कितना आ गया, टू आ गया। तो जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट है मतलब पहले जिस डायरेक्शन में चल रहा होगा t इक्वल्स टू थ्री पे क्या करेगा, पलटी मारेगा और दूसरे डायरेक्शन में चालू कर देगा मूव करना। हाँ कि ना? अब ये बात बताओ, t is equals to zero पे इसकी पोजीशन देखता हूं मैं, वो कितनी है, ये t is equals to zero है। यहां पर इसकी पोजीशन कितनी है बच्चों, x is equals to eight है कि नहीं है, हाँ कि ना? अब बात अगर मैं करूं कि t is equals to three पे देखो, t is equals to three तो मतलब x is equals to कितना जाएगा, nine minus eighteen plus eight which is equals to minus one. मतलब t is equals to three second पे x की वैल्यू कितनी है, माइनस वन है। हाँ कि ना? क्लियर है भाई, यहां तक कोई डाउट? और अब बात करते हैं t equals to four second पे, तो t equals to four second की अगर मैं बात करता हूं तो ये कितना आएगा, t equals to four second पे sixteen minus twenty four plus eight, तो सिक्सटीन एट ट्वेंटी फोर और ये कितना हो गया, जीरो। मतलब t is equals to four particle यहां है। अब इसका मोशन देखते हैं हुआ कैसे होगा, ध्यान से देखना बच्चों। इनिशियली पार्टिकल यूं चला होगा, इधर से गया, यहां पर वो घूमा और यहां पर आ गया वापस। ठीक है भाई, कुछ इस तरीके से पार्टिकल मूव किया होगा, हाँ कि ना। अब ऑप्शंस चेक करते हैं। पहला ऑप्शन क्या दिया गया है हमें, ध्यान से देखो, the particle crosses origin only once. Origin का मतलब x इक्वल्स टू जीरो। क्या एक बार क्रॉस किया? नहीं, दो बार क्रॉस कर रहा है। कब कब? जब एक तो इस साइड जा रहा था उस टाइम क्रॉस किया होगा, और एक t इक्वल्स टू फोर पे जब ये वापस ओरिजिन पे आ गया, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। The particle comes to rest at t equals to two and t equals to four second. Particle rest पे कब आ रहा है? जब वेलोसिटी जीरो हो, और वो कितनी टाइम पे हो रहा है, t equals to three second, सिर्फ एक बार हो रहा है, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। ठीक है भाई। तीसरा, the magnitude of velocity is minimum at t equals to three second. Magnitude of velocity मतलब स्पीड, स्पीड मिनिमम कितनी हो सकती है, जीरो हो सकती है। किस टाइम पे है, t equals to three second पे, तो सी ऑप्शन क्या है बच्चों, सही है। चौथा, distance travelled in the interval t equals to zero to t equals to four is ten meters. मतलब जब ये यहां से ट्रेवल करते हुए यहां तक आया तो डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया इसने, ध्यान से देखना भाई, आठ से लेके माइनस एक कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, नाइन मीटर। फिर माइनस एक से जीरो कितना, एक मीटर, तो नौ प्लस एक दस मीटर। तो हमारा आंसर क्या हो गया, सही हो गया। तो C and D are correct options. Clear है बच्चों? चलिए।
चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। A particle is moving in a straight line along positive y axis. Its position from origin at any time is given by y is equals to 5t square, y is equals to 5t square minus 10t plus 5। ठीक है भाई, तो क्या मैं यहां से वेलोसिटी निकाल सकता हूं? कैसे? Dy by dt करके। तो अगर वेलोसिटी में निकालूंगा तो वो कितनी आ जाएगी बच्चों, 10t माइनस 10 आ जाएगी। और एक्सेलरेशन की अगर बात करूंगा तो वो कितना आ जाएगा बच्चों, 10 आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? हाँ कि ना? क्लियर है भाई, यहां तक कोई डाउट? चलिए अब क्वेश्चन के अंदर क्या बोल रहा है वो देखते हैं। The velocity at t is equals to 2 seconds will be 10 meter per second. तो एक काम करो भाई, यहां पर वेलोसिटी के लिए वैल्यू पुट कर दो, तो v is equals to 10 into 2 minus 10 which is equals to 10 meter per second. मतलब ऑप्शन ए क्या है हमारा, सही है। ठीक है भाई। Option B, particle is at y is equals to 5 meter when its velocity is 0। जब उसकी वेलोसिटी 0 है तब पार्टिकल कहां पर है, y is equals to 5 meter पर। तो एक बात बताओ भाई, ध्यान से देख के बताना कि जब वेलोसिटी 0 होने का मतलब क्या है कि पार्टिकल कहां है, कितने टाइम पे हो रहा है, t is equals to 1 second पर, हाँ कि ना। तो अगर y के अंदर मैं t is equals to 1 put कर दूं तो क्या मेरे पास में पोजीशन आ जाएगी, तो y is equals to 5 minus 10 plus 5 which is equals to 0। मतलब पार्टिकल कहाँ है, 0 पर है, y is equals to 5 पर नहीं है। तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। तीसरे की बात करते हैं, average velocity for the time interval t is equals to 0 to t is equals to 10 seconds is 40 meter per second. Average velocity की बात करी गई भाई, तो एवरेज वेलोसिटी के लिए हमें क्या निकालना होता है, डिस्प्लेसमेंट। तो t is equals to 0 पे y की वैल्यू बताओ, t is equals to 0 पे y की वैल्यू कितनी है बच्चों, 5 है कि नहीं है, ध्यान से देखो। अगर t is equals to 10 second की मैं बात करता हूं तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ध्यान से देखना भाई। उस इक्वेशन के अंदर क्या पुट करो, 10 पुट कर दो, तो 500 minus 100 plus 5 which is equals to 405 आया कि नहीं आया। टोटल डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं, delta S is equals to क्या हो जाएगा, 405 minus 5 which is equals to 400। तो अगर वेलोसिटी एवरेज की बात करते हैं, v average is equals to delta S upon T, delta S की वैल्यू बताओ भाई, 400 डिवाइडेड बाई 10, तो कितना आ गया ये 40 मीटर पर सेकेंड। तो सी ऑप्शन क्या है, सही है। D option, the particle has a uniform acceleration of 5 metre per second square. ध्यान से देखो एक्सेलरेशन कितना आया था, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ये ऑप्शन क्या हो गया बच्चों, गलत हो गया। तो हमारे कौन कौन से ऑप्शन सही हैं, A and C are correct options. Clear है बच्चों? चलिए चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। A car moves between points A and B on a straight track with a uniform acceleration. मान लो ये वो स्ट्रेट ट्रैक है, ये पॉइंट जो है A और B है, ये A है और ये B है, बीच में मिड में जो है इसका क्या है, C पॉइंट है। हमें बोला गया यहाँ पर इसकी वेलोसिटी जो है वो u है, यहाँ पर इसकी जो वेलोसिटी है वो v है, और यहाँ पर इसकी जो वेलोसिटी है वो है vc। ये हमें बोला गया है क्वेश्चन के अंदर। अब हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, वो चेक करने हैं। VC is equal to U plus V by two. तो VC निकालने का तरीका देखो भाई, ये बात बताओ, क्या मैं बोल सकता हूँ ये डिस्टेंस अगर S है तो ये डिस्टेंस भी कितनी होगी, S होगी। हमें एक रिलेशन याद है V square equal to U square plus two A S. तो इसके अंदर अगर मैं लगाता हूं तो ध्यान से देखना, यहां से लेके A से C तक अगर वो लगाऊं मैं तो क्या मैं बोल सकता हूं VC का square is equal to U square plus two A S. Acceleration दोनों के अंदर कांस्टेंट है, याद रखो क्वेश्चन के अंदर गिवन है, एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट। और अगर C और B के बीच में लगाता हूं तो क्या लगाऊंगा, V square is equals to VC का स्क्वायर प्लस टू ए एस। हाँ कि ना, ध्यान से देख लो, क्लियर है भाई। इसमें से इसको माइनस कर दो या फिर इसमें से इसको माइनस कर दो, कहीं से भी कर दो। मैं एक काम करता हूं, इसमें से इसको माइनस कर देता हूं, तो क्या बचा, v square minus V C square is equals to V C square minus U square. Two A S से टू ए एस उड़ जाएगा, तो क्या बचा, v square plus U square बराबर टू वी सी का स्क्वायर। तो V C is equals to क्या आ गया, under root of v square plus U square divided by two, या फिर V C square equals to V square plus U square divided by two. तो हमारे पास में कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों, डी ऑप्शन सही है। तो ए ऑप्शन क्या हो गया, अपने आप गलत हो गया। क्लियर है भाई। अब बात करते हैं टाइम इंटरवल की। मानो यहां पर जो टाइम इंटरवल लगा वो कितना लगा, टी वन लगा। यहां पर जो टाइम इंटरवल लगा वो कितना लगा, टी टू लगा। ये बात बताओ, क्या एवरेज वेलोसिटी का हमने एक फॉर्मूला पढ़ रखा है, कौन सा, S by T is equals to V plus U by two. हाँ कि ना। तो अगर मैं बात करता हूं S by T one is equals to U plus V C divided by two, तो यहां से टी वन की जो वैल्यू आती है वो कितनी आती है, two S divided by U plus V C. और अगर बात करता हूं S divided by T two is equals to V C plus V divided by two, तो टी टू की जो वैल्यू आती है वो कितनी आती है, two S divided by V plus V C. अब कंपेयर करो भाई, टू एस क्या है, दोनों में सेम है, वी सी क्या है, दोनों में सेम है, यू और वी में से कौन बड़ा होगा, ऑब्वियस सी बात है कौन बड़ा होगा, वी बड़ा होगा। और अगर वी बड़ा है तो ये वाली टर्म क्या होगी, बड़ी होगी। ये वाली टर्म बड़ी होगी तो टी वन क्या हो जाएगा, अपने आप क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। ध्यान से देखो, v is greater than क्या है, u है, तो क्या मैं बोल सकता हूं T two is less than T one. मतलब ए से बी में जाने वाला जो टाइम होगा, ए से सी में जाने वाला जो टाइम होगा वो ज्यादा होगा बजाय किसके जो सी से बी में जाने में टाइम लगेगा। तो कौन सा ऑप्शन है बच्चों? Time interval between A and C is equal, equal तो नहीं है। Time interval between A and C is greater, यहां पे जो टाइम है टी वन वो ग्रेटर है than between C and B T two, तो T one is greater than T two, तो ये क्या हो गया हमारा, सही हो गया। तो option C and D are correct options. Clear है बच्चों? चलो चलो बच्चे इस क्वेश्चन को देखते हैं भाई। A ball is dropped from a building somewhere down, it crosses a window of length 4 meter in the five, 0.5 seconds. 4 metre का एक विंडो है, उसको कितने टाइम में ट्रेवल करती है? 0.5 सेकंड में। मानो ये हमारा घर है भाई, ये घर है, यहां पर वो विंडो है, विंडो की लेंथ जो है वो हमें दी गई है कितनी, कितनी दी गई भाई, 4 मीटर। और इसको ट्रेवल करने में जो टाइम लगा है इसको कितना लगा, 0.5 सेकंड। यहां से क्या किया था, क्या किया गया था, इसको ड्रॉप किया गया। हमें बोला गया है कि the speed of ball, the speed at the top of window is v1। यहां पर जो इसकी स्पीड है वो कितनी है, v1 है, और यहां पर जो इसकी स्पीड है वो कितनी है, v2 है। ये हमें चीजें बोली गई हैं, ठीक है भाई। अब v1 और v2 के अंदर कुछ रिलेशंस हैं, उनके बारे में बात करनी है। तो एक बात बताओ भाई, ध्यान से देखना, क्या मैं ये बोल सकता हूं अगर ये एक यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, हमें पता है gravity, acceleration due to gravity ही यहां पर लग रहा होगा, तो क्या मैं बोल सकता हूं s by T is equals to V plus U by two होता है, ये तो हमने पढ़ा ही है। S की वैल्यू बताओ भाई 4, डिवाइडेड बाई टी की वैल्यू बताओ भाई 0.5 is equals to V one plus V two divided by two, तो V one plus V two is equals to कितना आ गया यहां से, 16 आया कि नहीं आया, 16 मीटर पर सेकेंड आया कि नहीं आया, ध्यान से देख लो भाई, क्लियर है। दूसरी चीज, यहां से लेके यहां तक के लिए एक और इक्वेशन लगा दो, कौन सी, v is equals to u plus a t, क्या ये भी हमने पढ़ी है, तो मैं बोल सकता हूं v2 is equals to v1 plus ten into t की वैल्यू बताओ भाई 0.5, तो v2 minus v1 is equals to 0.5 into ten कितना हो गया, 5 मीटर पर सेकेंड। क्लियर है भाई, यहां तक किसी को कोई डाउट? अब एक काम करो, इन दोनों इक्वेशन को आपस में ऐड कर दो। जब ऐड किया तो क्या बचा, two V two is equal to सोलह प्लस पांच इक्कीस, तो we to की वैल्यू यहां से कितनी आ गई, इक्कीस डिवाइडेड बाई two. आ गई कि नहीं आ गई? ये v2 की वैल्यू किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो तो जो v1 की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी? 11 divided by two metre per second. Clear है भाई? यहां तक कोई डाउट? अब एक काम करते हैं, ऑप्शन चेक करते हैं। V2 minus V one is equal to five metre per second, क्या हम पहले ही कैलकुलेट कर चुके हैं? बिल्कुल सही है। V1 plus V two is equal to sixteen metre per second, क्या हम पहले ही कैलकुलेट कर चुके हैं? बिल्कुल सही है। V2 divided by V1, V2 divided by V1 मतलब कितना आ जाएगा ये? 21 divided by two upon 11 divided by two, two से 2 को गोली मार दो, क्या बचा? 21 डिवाइडेड बाई 11, तो 21 डिवाइडेड बाई 11, तो सी ऑप्शन क्या हो गया? गलत हो गया। डी क्या हो गया? सही हो गया। तो हमारे सही आंसर क्या क्या है बच्चों? A B and D options. Clear है? चलिए चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। A ball is thrown vertically upward from a height 15 meter from the ground. मान लो ये हमारा ग्राउंड है, ये हाइट है 15 मीटर है, यहां से एक बॉल को फेंका जाता है, ठीक है, और उसको यहां से ये घूम के आने में जो टोटल टाइम लगता है वो कितना लगता है? 3 सेकेंड्स लगता है, ठीक है भाई। ये हमें दिया गया है डेटा के अंदर। जी की वैल्यू 10 लेनी है, चलो हाइट कितनी है? 15 मीटर। अब एक बात बताओ भाई, क्या हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं S equals to U T plus half A T square वाला? हाँ कि ना? तो एक फॉर्मूला लगाते हैं, S is equals to U T plus half A T square. S की वैल्यू बताओ भाई, क्या नीचे की तरफ ट्रेवल करना है? डिस्प्लेसमेंट कहां से कहां तक का होगा? यहां से लेके यहां तक का कितना है? Minus fifteen is equals to U into time कितना लगा? Three minus half into ten into nine. ये माइनस क्यों आया आपको पता चल गया होगा, क्यों? क्योंकि एक्सेलरेशन किधर है? डाउनवर्ड डायरेक्शन के अंदर। इसको काटो, क्या बचा? 5। इसको लाके इधर ऐड कर दो तो three U is equals to बचता है 30, तो यू की वैल्यू कितनी आती है? 10 मीटर पर सेकेंड। क्लियर है भाई, यहां तक कोई डाउट? ध्यान से देखो कितना आ गया, 10 मीटर पर सेकेंड। तो ऑप्शन ए क्या हो गया हमारा, सही हो गया, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि total distance travelled is 25 metre, मतलब ये यहां से गया यहां तक और फिर वापस आया, तो इसमें जो टोटल डिस्टेंस ट्रेवल किया वो कितना है, 25। एक बात बताओ, क्या मैं ये डिस्टेंस निकाल लूं तो मेरा काम बन जाएगा? हाँ कि ना? तो वो कितना होगा, हमें पता है v square is equal to होता है u square plus two a s. V square की वैल्यू बताओ जीरो, क्योंकि टॉप पे पहुंचेगा तो उस टाइम पे वेलोसिटी कितनी होगी, zero is equals to hundred minus two into ten into s. तो एस की वैल्यू जो आती है वो कितनी आती है, 5 मीटर। मतलब यहां से कितना है, 5 मीटर। क्लियर है भाई? तो टोटल डिस्टेंस इसने कितना ट्रेवल किया होगा, 5 मीटर ये, फिर वापस 5 मीटर आया और फिर 15 मीटर, तो कितना हो गया, 15 प्लस 5 प्लस 5 25 मीटर। तो कितना है टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड, 25 मीटर। क्लियर है? Speed when it hits the ground is 20 metre per second, ये हमसे बोला गया है। तो एक बात बताओ, हमें फॉर्मूला पता है v is equals to u plus A T, हाँ कि ना। V की वैल्यू हमें निकालनी है, इज इक्वल्स टू u की वैल्यू बताओ भाई, 10 माइनस 10 इंटू थ्री कितना आ गया, minus twenty metre per second. Velocity कितनी है, माइनस ट्वेंटी मीटर पर सेकंड, लेकिन हमें तो किसकी बात कर रहे हैं, स्पीड की, मतलब उसका मैग्नीट्यूड, तो 20 मीटर पर सेकंड क्या हो गया, सही हो गया। Magnitude of acceleration of the ball is 10 metre per second square, gravitational acceleration लग रहा है, तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया बच्चों, सही हो गया। क्लियर है? तो A B C and D all are correct answers. ठीक है भाई, चलिए तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। A hot air balloon is rising straight up with a speed of 3 meter per second, 3 meter per second से ऊपर जा रहा है, ठीक है। A ballast bag is released from the rest relative to the balloon. Balloon के क्या है रिलेटिव, मतलब जो बलून की वेलोसिटी रही होगी वही किसकी वेलोसिटी रही होगी उस इंस्टेंट पे, बैग की रही होगी। At a height of 10.8 metre above the ground, मतलब कि अगर ये ग्राउंड लेवल है तो अगर ये हाइट है कितनी, 10.8 मीटर, कितनी हाइट है भाई, 10.8 मीटर। यहां पर एक बैग को क्या किया जाता है, रिलीज किया जाता है। इसके रेस्पेक्ट में क्या है, रेस्ट पे है, मतलब जो बैग होगा उसकी ऊपर की तरफ वेलोसिटी होगी कितनी, 3 मीटर पर सेकंड। क्लियर है भाई, यहां तक कोई डाउट? अब हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं वो चेक कर रहे हैं। Time elapses before the bag hits the ground is 1.8 second. अब हमें क्या निकालना है कि ये जो बैग है आके वापस ग्राउंड पे कब स्ट्राइक करेगा। तो हम क्या कौन सा फॉर्मूला यूज कर लेंगे बच्चों, S is equals to U T plus half A T square, हाँ कि ना। S की वैल्यू बताओ भाई, डिस्प्लेसमेंट कितना है, minus ten point eight metre is equals to U कितना, three into T minus half into ten T square. ये कितना बचा, 5। इसको इधर ले आएंगे तो इक्वेशन क्या बन जाएगी हमारे पास में, five T square minus three T minus ten point eight is equals to zero. Clear है भाई। अब इसके रूट्स निकालेंगे तो वो कैसे निकलेंगे, t is equals to 3 plus minus क्या होता है, minus b plus minus under root of b square minus four A C by two A, under root of four into ten point eight, एक सेकेंड, बी स्क्वायर मतलब nine plus ten point eight into four into five divided by two A, तो टू इंटू फाइव, तो t is equals to 3 plus minus, इसको जब मल्टीप्लाई करते हैं किसको, five into four into ten point eight, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे और 9 ऐड करेंगे तो ये आ जाता है 225 डिवाइडेड बाई 10। अब एक बात बताओ भाई, जब इसका रूट लेंगे तो कितना आएगा, 15 आएगा, और 3 माइनस फिफ्टीन मतलब टाइम किसमें आ रहा है, नेगेटिव में, तो हम सिर्फ कौन सा कंसिडर करेंगे, पॉजिटिव वाला, वो कितना होगा, t is equals to eighteen by ten which is equals to zero, uh, one point जीरो नहीं, 1.8। कितना आ गया भाई? 1.8 सेकेंड्स। तो हमारा ए ऑप्शन क्या है बच्चों? सही है। क्लियर। अगला ऑप्शन देखते हैं। The maximum height reached by the bag from the ground is 11.25 metre. तो एक बात बताओ भाई, अगर मैं वो पॉइंट निकालूं जहां पर ये वापस से रिटर्न होना चालू होगा, ये हाइट निकाल लूं और उसके अंदर 10.8 ऐड कर दूं, क्या मेरा आंसर आ जाएगा? तो वही करते हैं। हमें यहां पर वेलोसिटी कितनी होगी? जीरो होगी। तो फॉर्मूला कौन सा यूज करेंगे हम? V square is equal to U square plus two A S. V की वैल्यू बताओ भाई, zero is equal to U square मतलब nine minus twenty into S. तो एस की वैल्यू कितनी आ गई? नाइन बाई ट्वेंटी, मतलब कितना आ गया ये? 0.45 मीटर। अब मैक्सिमम हाइट की बात करते हैं तो एच मैक्स कितना हो जाएगा? 0.45 ये वाली हाइट प्लस 10.8, 10.8, तो ये कितना आता है बच्चों? 11.25 मीटर। तो मतलब हमारा बी ऑप्शन भी क्या है बच्चों? सही है। क्लियर है भाई। अगला देखते हैं। The time when the bag reaches its maximum height is 0.3 seconds. तो टाइम की बात कर रहे हैं जब ये मैक्सिमम हाइट पे पहुंचेगा। तो एक बात बताओ भाई, क्या v is equal to u plus a t होता है? हाँ कि ना? जब ये अपनी मैक्सिमम हाइट पे होगा उस टाइम पे इसकी वेलोसिटी कितनी होगी? जीरो होगी। तो zero is equal to initial velocity कितनी? 3 माइनस टेन इंटू टी। तो टी की वैल्यू यहां से कितनी आ जाती है? 0.3 सेकेंड। मतलब कितने टाइम में पहुंच रहा है? 0.3 सेकेंड में। तो सी ऑप्शन भी क्या हो गया? सही हो गया। लास्ट है the height of balloon from ground when the bag hits the ground is 16.2 metre. अब एक बात बताओ भाई, जितने टाइम में ये बॉल जो है वो नीचे यहां से ट्रेवल करके ग्राउंड तक आई होगी, बलून उतनी ही टाइम और ट्रेवल किया होगा, हाँ कि ना? और अगर बलून की हाइट हमें निकालनी है तो क्या मैं बोल सकता हूं 10.8 इंटू वेलोसिटी इंटू टाइम करके निकाल सकता हूं? तो वो कितनी आएगी भाई? H is equals to 10.8 plus कितनी वेलोसिटी से ऊपर जा रहा है? 3 मीटर पर सेकेंड से, तो ये कितना आ जाएगा? 3 इंटू कितना टाइम ट्रेवल किया है उसने? 1.8 सेकेंड, 1.8, तो ये कितना आता है? 10.8 प्लस 4, 18 थ्री का कितना होता है? 18 वन 18, 18 टू 36, 18 थ्री 54, तो 5.4, तो ये कितना आ गया बच्चों यहां से? 16.2 मीटर। क्लियर है भाई? तो आंसर क्या आ गया हमारा? 16.2, मतलब डी ऑप्शन भी क्या है? सही है। तो A B C and D all options are correct. Clear है भाई? चलिए।
तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। The position time graph X T graph of two children A and B, दो चिल्ड्रन हैं ए और बी, उनका पोजीशन टाइम ग्राफ दिया गया है जब वो स्कूल से लौट रहे हैं कहां पर, अपने अपने घर पे, ठीक है। उसके हिसाब से हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, वो चेक करने हैं। पहला ऑप्शन क्या है, A lives closer to the school than B, मतलब ए जो है वो बी से क्या है, पास में रहता है। तो ये कैसे पता चलेगा हमें? अब एक बात बताओ, अगर दोनों सेम स्कूल से निकल रहे हैं तो जिसने ज्यादा डिस्प्लेसमेंट किया होगा वो दूर रहता होगा और जिसने कम डिस्प्लेसमेंट किया होगा वो पास रहता होगा, हाँ कि ना। यहां पर अगर स्कूल है तो ज्यादा डिस्प्लेसमेंट किसने किया है, ज्यादा डिस्प्लेसमेंट किसने किया है, बी ने किया है। और कम डिस्प्लेसमेंट किसने किया है, ए ने किया है। मतलब ए स्कूल के क्या रहता है, पास में रहता है। और हमें क्या बोला गया है, A lives closer to the school, तो ऑप्शन क्या हो गया बच्चों, सही हो गया। दूसरा देखते हैं, A starts from the school earlier than B, क्या ए ने जो है पहले चालू कर दिया था, हाँ कि ना। यहां से देखो ये टाइम, टाइम एक्सिस है, ए ने टी इक्वल टू जीरो पे चालू कर दिया था, बी ने कुछ टाइम बाद में ट्रेवल करना चालू किया है, तो क्या मैं बोल सकता हूं ए ने पहले चालू किया, मतलब बी ऑप्शन भी क्या हो गया मेरा, सही हो गया। तीसरा, A and B have equal average velocities from zero to T naught. T naught कहां पर है भाई, ये टाइम है, ठीक है। ध्यान से देखो, जिसका डिस्प्लेसमेंट ज्यादा होगा उसकी एवरेज वेलोसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी, हाँ कि ना। यहां पर देखेंगे तो पता चल रहा है हमें कि इसने जो है डिस्प्लेसमेंट भी कम किया है और टाइम भी ज्यादा लिया है, इसने डिस्प्लेसमेंट भी ज्यादा किया है और टाइम क्या लिया है, कम लिया है। मतलब बी जो है हमारा उसकी वेलोसिटी जो होगी, एवरेज वेलोसिटी, वो ज्यादा होगी किससे, ए से। क्लियर है। ऑप्शन में क्या बोला गया है, इक्वल है, तो ये ऑप्शन क्या हो गया बच्चों, गलत हो गया, ठीक है भाई। चौथा, B overtakes A on the way. अब B overtakes A on the way का मतलब क्या है कि किसी एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे बी पीछे था, उसके बाद में उससे आगे निकला है। ध्यान से देखो ग्राफ को, पहले क्या ए आगे चल रहा है, हाँ कि ना, फिर किसी एक पॉइंट पर जब उनकी पोजीशन सेम हो गई है उसके बाद उसने क्रॉस किया होगा, तो दिख रहा है साफ साफ इस पॉइंट पे बी ने क्या किया है बच्चों, ए को क्रॉस किया है, तो डी ऑप्शन भी क्या हो गया हमारा, सही हो गया। तो correct answers are A, B and D. Clear है बच्चों। तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, in the given figure position time graph is given, मतलब पोजीशन टाइम ग्राफ हमें दे रखा है। अब एक बात था भाई, पोजीशन टाइम ग्राफ जो होता है उसका स्लोप हमें क्या देता है, वेलोसिटी देता है। अगर किसी इंस्टेंट की बात करेंगे तो वो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी देगा। जैसे मान लो इस पॉइंट की बात करता हूं तो इस पॉइंट पर अगर मैं स्लोप निकालता हूं तो वो इंस्टेंटेनियस स्लोप, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी देगा। और अगर मैं यहां से इसको एक स्ट्रेट लाइन से मिलाऊं, उसका जो स्लोप है वो मेरे को क्या देता है, एवरेज वेलोसिटी देता है। ये हमें पता है। अब हम बात करते हैं स्टेटमेंट्स की। Average velocity between A and B, तो ए एंड बी के बीच में अगर एवरेज वेलोसिटी निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, एक स्ट्रेट लाइन से इन दोनों को मैच कर दूंगा, हाँ कि ना।
दूसरा क्या बोला गया है, is less than instantaneous velocity at B. B पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकालनी है तो क्या करूंगा, इस कर्व के ऊपर एक टेंजेंट डालूंगा बी पे। बी पे जब मैंने टेंजेंट डाली तो ध्यान से देखो ये इस तरीके से कुछ आएगा। ध्यान से देखो भाई, अगर ये थीटा वन है, ये थीटा टू है, स्लोप हमें क्या बताता है, वेलोसिटी बताता है, तो कौन सा theta one is greater than theta two है या फिर क्या है, theta two is greater than theta one. अगर theta two greater than theta one है तो क्या मैं बोल सकता हूं V two is greater than V one, मतलब instantaneous velocity at B is greater than average velocity between A and B. क्या ये बात समझ में आ गई? स्टेटमेंट में क्या बोला गया, average velocity between A and B is less, तो क्या है स्टेटमेंट, बिल्कुल सही है। क्लियर है भाई? अब आगे बढ़े, चलिए अब एक काम करो भाई, दूसरा स्टेटमेंट पढ़ो। दूसरे स्टेटमेंट में हमें क्या दिया गया है, average velocity between B and D. B और डी की बात की गई है, तो क्या एवरेज वेलोसिटी कुछ इस तरीके से आएगी? हाँ कि ना? अगर मैं स्लोप की बात करूंगा तो ये आएगा, कितनी है भाई, जीरो आ रही है स्लोप, ठीक है। Is equal to instantaneous velocity at C. C point कौन सा है, ये पॉइंट, इसके ऊपर स्लोप हम टेंजेंट डालेंगे तो क्या वो भी इस तरीके से आएगा, इसकी भी स्लोप कितनी है, जीरो है, इसकी भी स्लोप कितनी है, जीरो है, तो दोनों की जो वेलोसिटी है वो क्या है, सेम है। मतलब सी की instantaneous velocity is equal to the average velocity between B and D. तो बी ऑप्शन भी क्या हो गया बच्चों, सही हो गया। सी ऑप्शन देखते हैं अब। सी ऑप्शन में हमें क्या देख बोला गया है बच्चों, सी ऑप्शन में हमें बोला गया है direction of average velocity from A to D. A से जो डी है उसकी जो डायरेक्शन है of average velocity is opposite to instantaneous velocity at D. Instantaneous velocity देखो भाई, डी पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकालेंगे तो वो कुछ इस तरीके से आएगी, हाँ कि ना। स्लोप कैसा आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है कि नहीं आ रहा, मतलब यहां पर जो पार्टिकल है वो नेगेटिव डायरेक्शन के अंदर ट्रेवल कर रहा होगा। ए से डी की बात करते हैं, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो, कैसा आ रहा है स्लोप, पॉजिटिव आ रहा है कि नहीं आ रहा। मतलब अगर ए से बी में पार्टिकल जो है वो एक्स डायरेक्शन के अंदर मूव कर रहा है तो यहां पर एट इंस्टेंट डी इंस्टेंटेनियसली किस डायरेक्शन में मूव कर रहा होगा, नेगेटिव एक्स डायरेक्शन के अंदर। तो साइन ऑफ वेलोसिटी क्या होगा बच्चों, नेगेटिव होगा, मतलब सेम नहीं होगा, ऑपोजिट होगा। तो सी ऑप्शन भी क्या है हमारा, सही है। डी ऑप्शन की बात करते हैं, average velocity in interval A to C, A से सी की बात कर रहे हैं, is less than average velocity in interval A to D. A से सी के लिए अगर एवरेज निकालना है तो कुछ इस तरीके से निकालेंगे हम। ध्यान से देखो भाई, कौन सा वाला एंगल ज्यादा है, ए से सी वाला ज्यादा है, मतलब ए से सी की एवरेज वेलोसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। स्टेटमेंट में क्या दिया गया है, लेस देन, तो ये ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। तो correct options are A B and C. Clear है बच्चों? चलिए तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। Two motorcycles P and Q start from rest, दोनों कहां से स्टार्ट हो रही हैं? रेस्ट से, मतलब दोनों की इनिशियल वेलोसिटी कितनी है बच्चों? जीरो है। And move together for the same time interval, their acceleration time graphs are as follows. मतलब हमें एक्सेलरेशन और टाइम के ग्राफ दे रखे हैं, ठीक है भाई। अब हमसे जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है वो क्या पूछा जा रहा है? Both the motorcycles attain the same velocity after 10 seconds, मतलब वेलोसिटी का एक रिलेशन पूछा जा रहा है। दूसरा देखेंगे डिस्टेंस ट्रेवल का रिलेशन पूछा जा रहा है। तो क्या हमें यहां पर एक और ग्राफ की जरूरत पड़ सकती है? अगर मैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ निकाल लूं क्या उससे मेरे सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी? तो एक काम करते हैं भाई, इन एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं। तो अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ मैं बनाता हूं तो ये होगा वेलोसिटी ऑफ पी और ये टाइम इंटरवल। ध्यान से देखो भाई, कितनी देर चला है? 5 सेकंड। कांस्टेंट एक्सेलरेशन कितना? 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो v is equal to होता है u प्लस ए टी। U की वैल्यू 0 है तो v is equal to 2 into five कितना आ गया बच्चों? 10 आया कि नहीं आया? मतलब 5 सेकंड के बाद में इसकी वेलोसिटी कितनी होगी? 10 मीटर पर सेकंड होगी कि नहीं होगी? ये t is equal to 5 second. दूसरा कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो स्ट्रेट लाइन आएगी, ये स्ट्रेट लाइन आ गई, ठीक है भाई। अब उसके बाद में एक्सेलरेशन कितना हो गया? 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब एक काम करते हैं, 10 सेकंड पे वेलोसिटी निकाल लेते हैं। V is equals to होता है u प्लस ए टी, होता है कि नहीं होता? वापस से देखो, v is equals to u plus a t। V की वैल्यू निकाल ली है, इनिशियल वेलोसिटी कितनी है अब? 10 मीटर पर सेकंड है कि नहीं है? ध्यान से देखो, 10 मीटर पर सेकंड है कि नहीं है? 10 प्लस ए की वैल्यू बताओ 4 इंटू टी कितना? 5 सेकंड्स। तो कितना आ गया बच्चों ये? V is equals to 30 metre per second. मतलब कुछ इस तरीके से जा रहा होगा, हाँ कि ना? ये t is equals to 10 second और ये 30 मीटर पर सेकंड। क्लियर है भाई? अब इस वाले की बात करते हैं, ध्यान से देखना भाई। इनिशियली बात बताओ, इनिशियली क्या रेस्ट से स्टार्ट हुआ था? एक्सेलरेशन कितना है? 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। वेलोसिटी कितनी हो जाएगी 5 सेकंड बाद में? 5 इंटू फोर ट्वेंटी मीटर पर सेकंड। तो ये अगर 20 है तो क्या मैं बोल सकता हूं ये कुछ इस तरीके से जा रहा होगा, हाँ कि ना? 20 मीटर पर सेकंड। ये टाइम कितना? 5 सेकंड। उसके बाद में जो है ये भाई साहब क्या करते हैं, एक्सेलरेशन कम कर देते हैं, कितना कर देते हैं? 2 metre per second square. 2 metre per second square से चलेगा तो फाइनल वेलोसिटी 5 सेकंड बाद में कितना जाएगा? V equals to u plus a t। तो v is equals to 20 plus 2 into five which is equals to 30। मतलब यहां पर जो इसकी वेलोसिटी होगी वो कितनी होगी? 30 होगी। और कितने टाइम में होगी?
टेन सेकेंड्स के अंदर। क्लियर भाई? अब बात करते हैं इन ऑप्शंस की। Both the motorcycles attain the same velocity after 10 seconds. क्या दोनों की वेलोसिटी सेम आई आफ्टर 10 सेकंड्स? बिल्कुल सही बात है। कितनी आई? 30 मीटर पर सेकंड और 30 मीटर पर सेकंड। तो ऑप्शन ए क्या हो गया बच्चों हमारा? सही हो गया। अगला देखते हैं, both the motorcycles travel the same distance in 10 seconds. Distance कैसे निकालें एक बात बताओ, velocity displacement, velocity time graph अगर दे रखा है तो उसका एरिया अंडर द कर्व क्या देगा? डिस्प्लेसमेंट देगा। वही हम कैलकुलेट कर लेते हैं। वो कितना आएगा भाई? ध्यान से देखो, इस ट्रायंगल का एरिया बताओ भाई, 10 into five divided by two, twenty five, ten into five fifty, और यहां पे 20 into twenty into five divided by two कितना आ जाएगा ये? 50। तो ये कितना आया? 125 आया कि नहीं आया मीटर। इसकी बात करते हैं भाई, यहां से देखना, देखना 10 इंटू फाइव कितना हो गया? 50 plus five into twenty hundred plus ten into five divided by two twenty five, कितना आ गया? 175 मीटर। मतलब जो बी है हमारा उसने क्या किया है? ज्यादा ट्रेवल किया है। कितना ज्यादा ट्रेवल किया है? 50 मीटर ज्यादा ट्रेवल किया है। Both the motorcycles travel the same distance, same distance travel नहीं कर रहे, तो बी ऑप्शन क्या हो गया? गलत हो गया। अगला देखो, the distance travelled by the motorcycle Q is more than that of motorcycle P in the first 5 seconds. पहले 5 सेकंड की बात करते हैं, मतलब सिर्फ ये वाला एरिया, इसने कितना ट्रेवल किया? 25, इसने कितना ट्रेवल किया? 50। तो क्या हम मैं बोल सकता हूं क्यू ने ज्यादा ट्रेवल किया है, तो ऑप्शन क्या हो गया हमारा? सही हो गया। The velocity of motorcycle Q is more than that of P just after 5 seconds. 5 second के बाद में क्यू की वेलोसिटी क्या ज्यादा है? क्यू की वेलोसिटी 5 सेकंड बाद कितनी थी? 20 मीटर पर सेकंड। इसकी वेलोसिटी कितनी थी? 10 मीटर पर सेकंड। मतलब क्यू की क्या है? ज्यादा है, तो डी ऑप्शन भी क्या हो गया हमारा? सही हो गया। तो करेक्ट ऑप्शंस कौन कौन से हैं? A, C and D. Clear है बच्चों? तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। The acceleration time graph of a particle moving along the x axis is given below. Initial velocity of particle is along positive x axis. Mark the correct statements. हमें एक एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ दे रखा है, ठीक है भाई। अब ध्यान से देखना, क्या मैं ये बोल सकता हूं एक्सेलरेशन हमेशा पॉजिटिव है? हाँ कि ना? और अगर एक्सेलरेशन हमेशा पॉजिटिव है मतलब इसकी वेलोसिटी हमेशा क्या हो रही होगी? इंक्रीज हो रही होगी, हाँ कि ना? ध्यान से देखो, v is equal to क्या होता है? U plus A T. Acceleration positive है तो v की वैल्यू हमेशा u से क्या होगी? ज्यादा होगी, होगी कि नहीं होगी? ऑप्शंस चेक करते हैं। Velocity of particle is decreasing in time t is equal to t naught to t is equal to t, T naught. Zero से लेके टी नॉट के बीच में क्या बोला गया है? डिक्रीज हो रही है। एक्सेलरेशन अगर पॉजिटिव है तो वेलोसिटी क्या होती है? इंक्रीज होती है। तो ऑप्शन क्या हो गया? गलत हो गया। Velocity of particle is increasing in time interval t equals to zero to t equals to t naught, बिल्कुल सही बात है। दूसरी चीज यहाँ पे देखो भाई, एक्सेलरेशन क्या हो गया? कांस्टेंट। अब कांस्टेंट तो है लेकिन कैसा है? पॉजिटिव कांस्टेंट, और पॉजिटिव कांस्टेंट के अंदर वेलोसिटी क्या होती है? इंक्रीज होती है। मतलब टी नॉट से टू टी नॉट के अंदर भी वेलोसिटी क्या हो रही होगी? इंक्रीज हो रही होगी। जो कौन सा ऑप्शन है? डी ऑप्शन। तो बी और डी ऑप्शन हमारे क्या हो गए? सही हो गए। ए और सी क्या हो गए बच्चों? गलत हो गए। क्लियर है बच्चों? चलिए चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। A particle starts moving with initial velocity 3 meter per second. Initial velocity हमें कितनी दे रखी है बच्चों? 3 मीटर पर सेकंड। और उसका acceleration with respect to x graph हमें दे रखा है, जो क्या है? एक पैराबोला। अब इस पैराबोला की इक्वेशन मुझे नहीं पता, ओरिजिन से पास हो रहा है तो क्या मैं बोल सकता हूं a is equals to कुछ के एक्स स्क्वायर रहा होगा, जहां पर k क्या है? कोई भी एक कांस्टेंट है। ठीक है भाई। अब इसी स्लोप की बात करते हैं तो क्या मैं बोल सकता हूं d a by d x is equals to आ जाएगा टू के एक्स। हाँ कि ना? ध्यान से देखो क्वेश्चन के अंदर x is equals to one पे हमें टेंजेंट दे रखा है, मतलब स्लोप दे रखा है। अब स्लोप अगर हमें दे रखा है तो क्या मैं बोल सकता हूं यहां से मैं k की वैल्यू निकाल सकता हूं। कैसे? स्लोप कितनी है भाई? 45 डिग्री। तो यहां से dA by dx की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ये tan थीटा के बराबर होता है, हाँ कि ना? ये tan थीटा के बराबर tan 45 कितना होता है बच्चों? 1 होता है। तो 1 is equals to two into k into x की किस वैल्यू पर है ये? 1 मीटर पे, तो 1, तो k की वैल्यू यहां से कितनी आ गई बच्चों? 1 बाई टू आई की नहीं आई। ध्यान से देख लो भाई, क्लियर है? मतलब जो हमें रिलेशन मिला वो क्या मिला? A is equals to x square divided by two मिल गया। क्लियर भाई? अब ऑप्शंस देखते हैं क्या क्या पूछा गया हमसे। At x is equals to 3 meters, velocity of particle is 3 root 2 meter per second. एक बात बताओ भाई, एक्सेलरेशन को क्या मैं लिख सकता हूं? V dv by dx, हाँ कि ना, इज इक्वल्स टू हमें क्या दे रखा है? X स्क्वायर बाई टू। क्या इसको वापस से ऐसे लिख दूं मैं, v dv is equals to x square by two dx, क्या ये लिखा जा सकता है? और दोनों साइड अगर इंटीग्रेट कर दूं तो मेरे पास में वेलोसिटी आ जाएगी। इंटीग्रेट कैसे, कहां से कहां तक करना है? इनिशियल वेलोसिटी कितनी दे रखी थी? 3 मीटर पर सेकेंड। फाइनल कितनी है मान लो v है। कहां से कहां? ओरिजिन से लेके कहां तक बच्चों? X equals to 3 metre तक। क्लियर है भाई, यहां तक कोई डाउट? इंटीग्रेट करते हैं, क्या आया? V square by two minus nine by two.
Is equals to x cube, x का क्या हो जाएगा, x cube by two into three. Limit कहां से कहां रखनी है, जीरो से थ्री, मतलब ट्वेंटी सेवन डिवाइडेड बाई सिक्स, यही आएगा। ध्यान से देखना बच्चों, टू से टू उड़ा दो हर जगह, ये कितना बचा, नाइन बचा कि नहीं, तो v square minus nine is equals to nine, मतलब v square is equals to eighteen. तो यहां से v की जो वैल्यू आती है वो कितनी आती है, three root two metre per second. तो हमारा ऑप्शन ए क्या हो गया, सही हो गया। तो ऑप्शन ए सही है तो बी क्या हो गया, अपने आप गलत हो गया। अब दूसरा देखते हैं, acceleration of particle is 4.5 metre per second square. कहां पर, x equals to 3 metre पर। एक्सेलरेशन की रिलेशन तो हमारे पास आ चुका है ना, a is equals to x square by two, x की वैल्यू बताओ कितनी है, थ्री है, तो थ्री का square nine divided by two which is equals to 4.5 metre per second square. तो हमारा आंसर क्या हो गया बच्चों, 4.5 metre per second square. C option सही है तो डी क्या हो गया अपने आप, गलत हो गया। तो A and C options are correct. Clear है बच्चों? तो बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। The one dimensional motion of a particle is described by the acceleration time graph given below. हमारे पास में क्या देखा है, एक ग्राफ देखा है जो किसके किसके बीच में है, एक्सेलरेशन और टाइम के बीच में है। Choose the appropriate velocity time and position time graph, मतलब हमें वेलोसिटी टाइम और पोजीशन टाइम ग्राफ अब यहां पर बनाना है। ठीक है भाई, अब एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ हमें यहाँ पे दिया हुआ है। ध्यान से देखना बच्चों, क्या मैं ये बोल सकता हूं अगर इनिशियली पार्टिकल जो था वो रेस्ट पे था, अब उसके बाद में अगर एक्सेलरेशन जो है कैसा है बच्चों, यहां पर कांस्टेंट है, दूसरा नेगेटिव है, मतलब कांस्टेंट है और नेगेटिव है तो वेलोसिटी कैसी आएगी बच्चों, नेगेटिव आएगी। और क्या ये कांस्टेंट है तो एक लीनियर आएगी, हाँ कि ना, मतलब एक स्ट्रेट लाइन बनेगा। तो पहली चीज तो अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ की मैं बात करता हूं तो वो कुछ इस तरीके से बन रहा होगा, एक स्ट्रेट लाइन जो किस डायरेक्शन में जाए, नेगेटिव डायरेक्शन के अंदर। कब तक, इस पॉइंट तक। इसके बाद में हमें देख रहा है कि एक्सेलरेशन क्या है बच्चों, जीरो है। एक्सेलरेशन जीरो होने का मतलब क्या है, वेलोसिटी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। तो यहां पर वेलोसिटी क्या रहेगी बच्चों, अब कांस्टेंट रहेगी। ठीक है भाई, उसके बाद में क्या हुआ, एक्सेलरेशन कैसा हो गया, पॉजिटिव हो गया, मतलब वेलोसिटी क्या करना चालू करेगी, इंक्रीज करना चालू करेगी, तो वेलोसिटी इंक्रीज करना चालू करेगी। ठीक है, उसके बाद में वापस से क्या हो गया हमारे पास में, एक्सेलरेशन क्या हो गया, वापस से जीरो, एक्सेलरेशन जीरो तो मतलब वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है, तो वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी। ठीक है भाई, क्लियर है। अब एक चीज और है, इस क्वेश्चन के अंदर जो एक अजम्पशन ले लिया गया है वो क्या है बच्चों, कि ये और ये जो वैल्यू है एक्सेलरेशन की, ये दोनों वैल्यूज जो हैं वो क्या ले ली गई हैं, सेम ले ली गई हैं, जो कि हमें यहां पर ग्राफ देखने से भी लगभग पता चल रहा है, जो हमने अज्यूम किया है। ठीक है बच्चों, पहली चीज। दूसरी चीज बात करते हैं कौन सी, एक्स टी ग्राफ की।
अगर मैं एक्स टी ग्राफ की बात करूं तो ध्यान से देखना, इनिशियली कैसा है बच्चों, नेगेटिव एक्सेलरेशन है। नेगेटिव एक्सेलरेशन है तो कैसा एक्स टी ग्राफ बनता है, पैराबोला बनता है। और पैराबोला कौन सा, डाउनवर्ड। तो पैराबोला डाउनवर्ड कौन सा बनेगा बच्चों, कुछ इस तरीके से बनेगा, हाँ कि ना। उसके बाद में क्या होगा, वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है, मतलब एक स्ट्रेट लाइन आएगा और नेगेटिव डायरेक्शन के अंदर ही मूव करेगा, हाँ कि ना बच्चों, क्लियर। उसके बाद में नेगेटिव वेलोसिटी ही है लेकिन एक्सेलरेशन पॉजिटिव है, तो कैसा आएगा, पैराबोला अपवर्ड, लेकिन डिस्प्लेसमेंट अब भी क्या हो रहा होगा, नीचे की तरफ मूव कर रहा होगा। उसके बाद में लास्ट में क्या बोला गया, वेलोसिटी क्या हो गई वापस से, जीरो हो गई। वेलोसिटी जीरो हो गई तो मतलब वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो, तो कुछ वापस से स्ट्रेट लाइन आएगा। अब ये ऑप्शंस हमें मैच करने हैं, इन दो ऑप्शन से हमारा कौन सा वाला मैच हो रहा है, ध्यान से देखो भाई। इधर वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ये दो ऑप्शंस हैं, यहां पर वेलोसिटी पॉजिटिव दी गई है तो ये ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। वेलोसिटी नेगेटिव, कांस्टेंट, फिर पॉजिटिव, सही है। पोजीशन टाइम ग्राफ की बात करते हैं, parabola downward, parabola upward, straight line और ये स्ट्रेट लाइन सही है। जो ग्राफ हमने बनाया था वो कुछ ऐसा ही था। यहां पर क्या है, यहां पर x की वैल्यू पॉजिटिव ले ली गई है, जो क्या है, गलत है। तो हमारे कौन कौन से ऑप्शन सही हो गए बच्चों, A and C options are correct. Clear है। चलिए तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। In the figure shown, the graph shows the variation of unidirectional force F along the body of a mass 10 kg। एक बॉडी है जिसका मास कितना है, 10 kg है, ठीक है भाई। उसके ऊपर जो फोर्स लग रहा होगा उसका वेरिएशन विद टाइम दे रखा है हमें। हमें एक इंफॉर्मेशन भी दी गई है, area under the F T curve, मतलब इसके अंडर जो एरिया होगा वो क्या देगा हमें, चेंज इन मोमेंटम देगा। अभी बात तो भाई, चेंज इन मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, P delta P is equals to M delta V होता है कि नहीं होता, ध्यान से देख लो भाई, delta P is equals to M delta V होता है कि नहीं होता। तो अगर मैं यहां से ये चीज निकाल लूं तो क्या मेरे पास में एक तरीके से डेल्टा वी की वैल्यू आ जाएगी, हाँ कि ना। तो मैं एक काम करता हूं, इसका एरिया निकालता हूं। एरिया निकालने के लिए इस ट्रायंगल का एरिया बताओ भाई, ten into twenty divided by two, hundred. छोटे वाले एरिया, एरिया बताओ भाई, ten in, ten into five divided by two, twenty five. ये वाला बताओ भाई, ten into five, fifty, ten into ten, hundred, five into ten divided by two, twenty five. कितना आ गया, हंड्रेड, टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड। मतलब डेल्टा पी की वैल्यू जो आई है वो कितनी आई है, थ्री हंड्रेड के जी मीटर पर सेकेंड। क्लियर है भाई? हमसे पूछा क्या गया है, the velocity of body at t is equal to 30 second, मतलब हमसे v की वैल्यू पूछी गई है। तो delta v is equal to क्या होगा, delta p by m। Delta p की वैल्यू कितनी आई है, 300 डिवाइडेड बाई m, बताओ भाई 10, ये कट गया तो डेल्टा v की वैल्यू कितनी आ गई, 30 मीटर पर सेकेंड। डेल्टा v क्या है, change in velocity. Initial velocity कितनी थी बच्चों, क्या बोला गया है हमें, the velocity of body at t equals to 0 is 0, मतलब इनिशियल वेलोसिटी जीरो, जीरो थी, तो फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी बच्चों, 30 मीटर पर सेकेंड। तो कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों, ए ऑप्शन सही है। क्लियर है? तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। In the given figure shown the graph shows the variation of a unidirectional force, मतलब एफ टी कर्व हमें दे रखा है। हमसे पूछा क्या गया है यार, देखो बच्चों t is equal to 12 seconds पर हमसे पावर पूछी गई है और पावर का फॉर्मूला बता दिया गया है फोर्स इंटू वेलोसिटी, मतलब t is equal to 12 second, मतलब कुछ यहां पर इस पोजीशन पे मेरे को दो चीजें चाहिए, एक तो चाहिए मेरे को वेलोसिटी चाहिए और एक चाहिए फोर्स। ये दो चीजें मेरे को कैलकुलेट करनी है। फोर्स कैलकुलेट करना आसान है, ध्यान से देखो भाई, 20 से 10 में आने के लिए, 20 से 10 में आने के लिए इसको कितने लगे, 5 सेकंड, तो 2 सेकंड के अंदर ये कितना आ जाएगा, 20 से 16 आएगा, हाँ कि ना। ध्यान से देखो भाई, अगर इसको 10 का चेंज लाने के लिए 5 सेकंड लग रहे हैं, 5 सेकंड लग रहे हैं, तो 2 सेकंड के अंदर ये जो चेंज आएगा कितने आएगा, आएगा बच्चों, 4 का आएगा, मतलब 20 माइनस 4, तो ये वैल्यू तो कितनी आ गई हमारे पास में, 16 आ गई। क्लियर है। अब बात करते हैं इस वाले वैल्यू की, ये हमें पता है 12 है। हमें क्या निकालना है, वेलोसिटी। तो क्या मैं यहां से लेके इसका ग्राफ का, इस ग्राफ का यहां वाला एरिया कैलकुलेट कर लूं और उसको मास से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास में वेलोसिटी आ जाएगी। क्यों? क्योंकि ये एरिया मेरे को मोमेंटम देगा और उसको मास से डिवाइड करने पे मेरे पास में क्या आता है, वेलोसिटी आती है, चेंज इन वेलोसिटी आती है। तो एक बात बताओ भाई, ये एरिया कितना, ये वाला एरिया 100, इस ट्रायंगल का एरिया, एक ये छोटा सा ट्रेपेजियम बनता हुआ नजर आ रहा है, इस ट्रेपेजियम का एरिया कितना होगा, half into sum of parallel sides, मतलब 20 प्लस 16, तो 20 प्लस 16 इंटू सेपरेशन, सेपरेशन कितने का है, 2 का है, तो ये कट जाएगा, कितना बचा 36। तो टोटल जो एरिया हो गया वो कितना हो गया बच्चों, टोटल एरिया जो हो गया वो कितना हो गया 136। ये किसके बराबर है, डेल्टा पी के बराबर। तो डेल्टा वी निकालना हो तो इसको किससे डिवाइड करना होगा, मास से। तो 136 डिवाइडेड बाई मास कितना दिया गया है, 10 केजी, 10 तो बराबर 13.6 आ गया कि नहीं आ गया, क्लियर है भाई। अब एक बात बताओ, इनिशियल वेलोसिटी जो जीरो थी तो मतलब ये क्या है, फाइनल वेलोसिटी ही है, 13.6 मीटर पर सेकेंड। हमें निकालनी है पावर, तो पावर होता है फोर्स इनटू वेलोसिटी। फोर्स कितना है भाई इस पॉइंट पे, 16 न्यूटन, इनटू वेलोसिटी कितनी है, 13.6 मीटर पर सेकेंड, तो ये कितना आ जाएगा, 217.6 वॉट। मतलब ऑप्शन बी हमारा क्या हो गया बच्चों, सही हो गया। क्लियर है? चलिए चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। हमें क्या दिया गया है, एक फोर्स और टाइम के बीच में ग्राफ दिया गया है। हम, हमें पता है फोर्स और टाइम के बीच में जब ग्राफ दिया होता है तो उसका एरिया हमें क्या देता है, चेंज इन मोमेंटम देता है। और अगर चेंज इन मोमेंटम आ जाएगा तो वहां से मेरे पास में वेलोसिटी आ जाएगी, चेंज इन वेलोसिटी आ जाएगा। हमसे पूछा गया है एवरेज एक्सेलरेशन, तो ये बात तो भाई एवरेज एक्सेलरेशन क्या होता था, delta T, delta V upon delta T होता था कि नहीं होता था। मतलब हमारा, हमारा मकसद क्या है कि डेल्टा वी हम निकाल लें किसी तरीके से, उससे हमारे पास में ये वैल्यू आ जाएगी। क्लियर भाई? कितने टाइम से कितने टाइम के बीच में पूछा गया है, जीरो से पंद्रह सेकंड, मतलब हमें ये एरिया कैलकुलेट करना है। ठीक है भाई, इस ट्रायंगल का एरिया बताओ भाई, ध्यान से देख के हंड्रेड है कि नहीं है। इस वाले ट्रायंगल का एरिया बताओ भाई कितना है, दस गुना पांच बटा दो पच्चीस, इसका कितना है पचास, तो ये कितना आ गया एक सौ पिचहत्तर आया कि नहीं आया। मतलब डेल्टा पी की वैल्यू हमारे पास में 175 आ गई है। तो यहां से डेल्टा वी की वैल्यू बताओ भाई, वो कितनी होगी, 175 डिवाइडेड बाय मास, मास कितना है 10, तो 17.5 आया कि नहीं आया। क्लियर है भाई। डेल्टा वी की वैल्यू अगर हमारे पास में आ गई तो एवरेज एक्सेलरेशन भी आ सकता है। कैसे, average acceleration is equal to delta V कितना 17.5 डिवाइडेड बाय टोटल टाइम कितना लगा है बच्चों 15 सेकंड। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, 175 divided by 150 which is equals to seven by six metre per second square. कौन सा ऑप्शन है बच्चों, डी ऑप्शन। हमारा डी ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। क्लियर है। चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। एफ टी ग्राफ हमें एक दे रखा है, हमें इंफॉर्मेशन भी दी गई है कि एफ टी ग्राफ के नीचे का एरिया हमें क्या देता है, मोमेंटम देता है। क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, change in momentum of the body between t equals to ten second to t equals to fifteen second. मतलब 10 सेकंड से लेकर 15 सेकंड के बीच में कितना चेंज इन मोमेंटम आया होगा वो। तो क्या मैं बोलूं कि 10 सेकंड से लेकर 15 सेकंड के बीच में जो ये एरिया होगा यही मेरा चेंज इन मोमेंटम के बराबर होगा। ये एरिया कैसे कैलकुलेट होगा बच्चों, क्या ये हमें एक ट्रेपेजियम बनते हुए नजर आ रहा है, और ट्रेपेजियम का एरिया होता है half into sum of parallel sides, मतलब 20 plus 10 into separation between them, separation कितना है 15 माइनस 10 5, तो ये कितना आता है बच्चों 15 into five which is equals to 75 K G metre per second. Clear है बच्चों? तो हमारा ऑप्शन बी क्या हो गया बच्चों, सही हो गया। क्लियर है? चलिए।
चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। Column one shows position versus time graph, मतलब एक्स टी ग्राफ हमें दे रखा है, उससे हमें कुछ कंक्लूजन्स है यहाँ पर, वो सिचुएशंस चेक करनी है, ठीक है भाई। अब एक बात बताओ, ये एक्स टी ग्राफ हमें दिख रहा है, ठीक है भाई। अगर मैं मानता हूं कि ये कुछ मेरे पास में इस तरीके से ओरिजिन रही होगी, यहां पर ये ओरिजिन रही होगी, मान लो ये x इक्वल टू जीरो है, तो इस ग्राफ को देख के क्या मैं बता सकता हूं, इनिशियली किसी पोजीशन पे था ये, मान लो यहां पर था, हाँ कि ना। उसके बाद में इसकी पोजीशन क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, मतलब ये किधर की तरफ जा रहा है, ओरिजिन की तरफ जा रहा है, ठीक है भाई। और वेलोसिटी जो है वो इसकी क्या है, कांस्टेंट है। वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है भाई। कौन सा ऑप्शन इनके साथ में मैच कर रहा है? A ball rolls along the floor towards origin, क्या ये टुवर्ड्स ओरिजिन मूव कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है, तो पी ऑप्शन क्या है इसके लिए, सही है। A ball roll towards a wall at the origin then rebounds. Rebound का मतलब क्या होता है, वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज होना। क्या यहां पर वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हुई है? नहीं हुई है। A ball rolling away from the origin, तो ये तो यहीं पे ही गलत हो गया, ये तो टुवर्ड्स द ओरिजिन जा रही है। An object rolling towards the origin and suddenly stops, क्या ये सडन स्टॉप हुई है कहीं पे? नहीं हुई है। A book at rest on the table, मतलब पोजीशन क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए, लेकिन इसकी पोजीशन क्या हो रही है, चेंज हो रही है बार बार, तो सिर्फ और सिर्फ पी ऑप्शन। दूसरा देखो भाई, यहां पर क्या हो रहा है, एक्स जो है इसकी वैल्यू क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है कंटिन्यूअसली। एक्स की वैल्यू इंक्रीज हो रही है मतलब away from the origin move कर रहा है। उसके बाद में ध्यान से देखो भाई, इस पॉइंट पे आने के बाद इसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या हो गई है, चेंज हो गई है, मतलब क्या कर रही है, रिबाउंड हो रहा है। तो कौन सा ऑप्शन है बच्चों, a ball rolled towards a wall at the origin, क्या ये ओरिजिन की तरफ आई पहले? नहीं आई। A ball rolling away from the origin, origin से क्या हो रही है, अवे जा रही है। Hits a wall and bounces straight back, उसके बाद क्या हुई, वापस से रिबाउंड हो गई, मतलब आर ऑप्शन क्या है, सही है, ठीक है भाई। इसके लिए देखते हैं, इसकी पहले इनिशियल कुछ पोजीशन थी जैसे यहां पर थी, अब ये क्या करेगा, अपने ओरिजिन की तरफ मूव कर रहा है। जैसे ही x इक्वल टू जीरो पे आया, एक वॉल से वापस क्या हुआ, टकराया, और वापस से क्या हुआ, इधर की तरफ मूव करने लग गया। मतलब ऑप्शन ये क्यों देखो, a ball roll towards a wall at the origin, origin की तरफ एक वॉल है उससे आके टकराया और रिबाउंड्स, तो क्या हो गया, क्यू इसके लिए सही ऑप्शन हो गया। लास्ट वाला देखते हैं भाई, इनिशियली क्या था, ये ओरिजिन से कहीं किसी पोजीशन पे था, उसके बाद में टुवर्ड्स ओरिजिन आया और किसी एक पॉइंट पे आके क्या हुआ, सडन स्टॉप हो गया। स्टॉप हो गया कैसे पता चला, अब इसकी पोजीशन टाइम के साथ में चेंज नहीं हो रही। कौन सा था ऐसा बच्चों, an object rolling towards the origin and suddenly stops, तो एस ऑप्शन, ठीक है भाई। तो हमारे क्या हो गया, ए का पी सही है, बी का आर, सी का क्यू एंड डी का एस, ये हमारा आंसर हो गया। क्लियर है बच्चों?